Hello students, welcome to my channel Vision Study IQ. आज इस वीडियो में हम सीखेंगे Khilafat movement, non-cooperation movement को समझने के लिए पहले हमें Khilafat Movement को समझना पड़ेगा। तो चलो शुरू करते हैं। 18 जुलाई 1940 में First World War शुरू हो गया था। First World War में आमने सामने थे एलाइड पावर्स और सेंट्रल पावर्स। एलाइड पावर्स में थे Britain, France, Japan, Russia, Italy और सेंट्रल पावर में थे जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, हंगरी, बल्गेरिया और Ottoman Empire. अब यहाँ पर हमें Ottoman Empire को आ, समझना ज़रूरी है। देखिए, कुछ तुर्क तुर्किश ट्राइब्स ने ट्वेल्व हंड्रेड नाइन में Ottoman Empire को स्टैब्लिश किया था। Ottoman Empire बहुत लंबे समय तक एक बहुत ही पावरफुल एम्पायर था, जैसे कि फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सिक्सटीन सेंचुरी में ये एक बहुत ज़्यादा पावरफुल एम्पायर था। Ottoman Empire के सुल्तान को कैलिफ कहा जाता है और ये जो कैलिफ है ये दुनिया भर के जो मुसलमान हैं उनका स्पिरिचुअल प्लस रिलीजियस लीडर है, क्योंकि मान्यता ये थी कि ये जो कैलिफ है ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी प्रॉफिट मोहम्मद का सक्सेसर है। अब ये जो वर्ल्ड वॉर शुरू हुई थी जुलाई 1940 में, ये नवंबर 1980 में 18 में ये ख़त्म हो गया था। मतलब ये एक चार साल First World War चला था। इसमें एलाइड पावर्स जीत गई थी और सेंट्रल पावर्स की हार हुई थी। अब First World War खत्म होने के बाद हारे हुए कंट्रीज के साथ कुछ पीस ट्रीटी साइन होना शुरू हो गया था, जैसे कि treaty of Versailles nineteen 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 with Germany के साथ ये ट्रीटी साइन हुई थी। ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज साइन होने के बाद देखिए जर्मनी के साथ क्या क्या चेंजेस हुआ था। All Asian and African colony of Germany has been taken by allied force. जैसे कि हमने देखा कि अलाइड फोर्स इसमें जीत गई थी First World War में, तो उन्होंने क्या किया, all Asian and African colony of Germany की पूरे इन्होंने हथिया लिए। इसके साथ ही very harsh restriction on Germany, इसके साथ उन्होंने जर्मनी पर बहुत ही ज्यादा हार्श इंस्ट्रक्शन लगा दिए। अब बारी थी Ottoman Empire की, तो प्लान ये था कि देखिए Ottoman Empire की जो नॉन तुर्किश टेरिटरीज थी उसमें Palestine, Syria, Lebanon, Iraq, Egypt, ये जितने भी मैंने नॉन तुर्किश टेरिटरीज कही बताई है आपको, ये सारे अपने कब्जे में लेने का प्लान किसका था, एलाइड फोर्स का। इसके लिए उन्होंने जो ट्रीटी रखी थी वो थी ट्रीटी ऑफ सेवरीज।
अब यहाँ पे सब में बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि जो ये नॉन तुर्किश टेरिटरीज थे वहाँ पे कुछ इस्लामिक होली प्लेसेस थे, ठीक है। अगर ट्रेटी ऑफ सेवरिस साइन होती है तो कैलिफ का इन जगहों पे जो आ, हम कहेंगे इस्लामिक होली जो प्लेसेस थे उस पे का पूरा कंट्रोल खत्म हो जाएगा। इसीलिए पूरे वर्ल्ड के जो मुस्लिम थे इसके अगेंस्ट थे। और जो एलाइड पावर्स में देखिए ब्रिटेन भी था, तो ब्रिटेन के अगेंस्ट भी उन्होंने अपना ज़्यादा नाराज़ थे, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा रीज़न था कि आ, सब मुसलमानों को उनकी जो फीलिंग थी रिलीजस से रिलेटेड, ठीक है, वो हर्ट हो रही थी। इसलिए पूरे इंडिया में या हम कहेंगे कि पूरे दुनिया के जो मुसलमान थे इसके अगेंस्ट थे। तो जैसे मैंने कहा कि मुस्लिम और all over the world were rage including Indian Muslim, तो पूरे दुनिया के मुसलमान इसके आ, मतलब खिलाफ थे और बहुत ज़्यादा गुस्से में थे। जैसे कि हमने देखा कि एलाइड फोर्स में ब्रिटेन भी था, तो अब ब्रिटेन के खिलाफ भी इंडिया में कुछ मूवमेंट शुरू हो गए। उसमें से अगर हम मैं बात करूं तो दो ब्रदर थे, शौकत अली और मोहम्मद अली। इन्होंने इन्होंने इंडिया में ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी 1990 में इस्टेब्लिश कर दी थी और इसके जो प्रेसिडेंट थे वो महात्मा गांधी जी को बनाया गया था। अब इस मूवमेंट में क्या हुआ था, बायकट ब्रिटिश गुड्स, पूरे ब्रिटिश गुड्स को बायकट किया गया था मुस्लिम के through, not to cooperate with British government, British government को भी कॉपरेट नहीं किया जा रहा था। ये सारी चीज़ें इस Khilafat Movement में तय की गई थी। बट यहाँ पे एक हमें चीज़ याद रखना है, क्या इंडिया में अगर इस तरह की Khilafat Movement होंगी तो क्या फिर ये ट्रीटी नहीं होंगी, इतनी बड़ी ट्रीटी साइन होंगी या नहीं होंगी? क्योंकि ये दो वर्ल्ड वॉर हुआ था और एक तरफ अलाइड फोर्स में ब्रिटेन था ऑब्वियसली, क्या ब्रिटेन अगर ये मना भी कर दे तो बाकी के कंट्री जो ब्रिटेन अलाइड फोर्स में थी वो मानेंगी इस बात को? नहीं। तो देखिए despite this British government sign treaty of Sevres, तो British गवर्नमेंट ने ट्रीटी ऑफ सेवरीज साइन कर दी। इतना सब होने के बावजूद भी मुसलमानों ने अपना पूरे जी जान लगाकर Khilafat Movement को स्टार्ट किया था, बट इसका कुछ इतना इफेक्ट देखने को नहीं मिला क्योंकि ब्रिटिश को इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो सिर्फ अपना बेनिफिट देखते थे, किस चीज़ में उनका बेनिफिट है। अगर वो हमारे बारे में इतना सोचते तो कब से इंडिया को छोड़कर चले जाते, यहाँ पर वो इतना जुल्म नहीं करते और हमारी इतनी प्रॉपर्टी, हमारी वेल्थ उनके कंट्री में नहीं लेके जाते। तो ये था Khilafat Movement जो दो भाई ने शुरू किया था। हमें याद रखना है उनके नाम शौकत अली और Mohammad Ali. All India Khilafat committee कब हुई थी? 1919 में ये एस्टेब्लिश की गई थी दो भाई के थ्रू, और इसके प्रेसिडेंट बनाए गए थे महात्मा जी को। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल विजन स्टडी आईक्यू को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.